राष्ट्रिया स्वयम सेवक संग स्वयम सेवकों की गुरु दक्षिना पर चलता है। साल में एक बार भगवे द्वच को गुरु मानकर उसकी पूजा में दक्षिना समर्पित करते हैं। तो भगवे द्वच गुरु क्यों हों क्योंकि अपनी तब से आज तक की परंपरा का वो चिन है। जब जब हमारी इतियास का विशेय आता है यह भगवे द्वच कहीने के रहता ही है। यहां तक की स्वतंत्र भारत का द्वच कौन सा हो इसका फ्लैक कमिटी ने जो रिपोर्ट दिया। वो तो यही दिया कि सर्वत्र सुपरिचीत सुपर्चिश्टित भगवा जंड़ा हो। बाद में उसी परिवरत नुवा तिरंगा द्वच आ गया, वो हमारा राष्टर द्वच उसका भी पूर्ण सम्मान रखते ही है। यह भी प्रटन उठाये जाता है। शाखा में बगवा जंड़ा लगता है। तिरंगा जंड़े का क्या। तिरंगे जंड़े के जन्म से उसके सम्मान के साथ संग का स्वन्शक जुड़ा है। मैं आपको सत्य कता बता रहा हूँ। निश्चित होने के बाद उस समय तो चक्र नहीं था, चर्का था द्वच पर। पहली बार फैसपूर के कॉंग्रेस अधिवेशन में उस ध्वच को फैराय गया, असी फिट उचा ध्वच अस्तंब लगाया था, नेरुजी उसके अध्यक्स थी, तो वो बीच में लटक गया, उपर पूरे जा नहीं सका, और इतना उचा चड़के उसको सुलजाने का सास किसी का नहीं था, एक तरुन भीड में से दोड़ा, वो सरसर उस खंबे पर चड़ गया, उसने वो रसियों की गुथी सुलजाई, द्वच को उपर पहुचा के नीचे आ गया, तो स्वाभाविक लोगों ने उसको कंदे पर लिया, नेरुजी के पास ले गया, नेरुजी पर अबिद्ध में रहने वाले श्री किसन सिंग राजपूत नाम के वो स्वाइन्चोग थे उस समय, पांच वर्ष या छे वर्ष पहले उनका द्यान तो हो गया, उर्द्ध हो गया, डॉक्टर हेडगवार को पता जला, डॉक्टर हेडगवार प्रवास करके गया, डॉक् इसके सम्मान के साथ स्वाइन्चोग जुड़ा है, जब पहले बार कॉंग्रेस ने संपूर्ण स्वतंत्रता का प्रस्ताव पारित किया, लाहर के देविशन में, तो डॉक्टर साब ने सरक्योलर निकाला, साब शाखाओं में, कि हम लोग संचलन निकाले, 1931 की बात है, औ संचलन में तिरंगे दोच के साथ संचलन निकाले, और कॉंग्रेस का अभिननदन करने वाला प्रस्ताव शाखाओं के द्वारा पारित करके बेजा जाए कॉंग्रेस कमेटी के पास, डॉक्टर हिडगेवार उनके जीवन में देश का परम वैवो, देश की स्वतंत्रता य अमर पितरा है, इससे दूसरी बात संग में नहीं चलते हैं।